Hello everyone, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Rajputana biodiesel limited IPO के बारे में। ये कंपनी फाउंड हुई थी 2016 में। ये प्रोड्यूस एंड सप्लाईज करती है biofuels and their by product जैसे कि ग्लिसरीन एंड फैटी एसिड। इस कंपनी की जो प्रोडक्शन फैसिलिटी है वो लोकेटेड है at G twenty RIICO industrial area Phulera Rajasthan में, जो कवर करती है area of 4000 square metre का। इस कंपनी ने अप्रूव किया है production capacity of 30 kilometre per day की एंड इंस्टॉल की है production capacity of 24 kilometre per day की। इस कंपनी का जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है वो इंक्लूड करता है biodiesel, crude glycerin, caustic potash flakes, waste sludge, used cooking oil, acid fatty acid, methanol, citric acid, refined rice oil, crude sunflower oil, sodium methoxide, RBD palm stearin, जो वर्क्स करती है semi refining of glycerin for others manufacture and fats. And thirty first July two thousand twenty four तक कंपनी के थर्टी परमानेंट एम्प्लॉयज है। एंड ये जो आईपीओ है वो ओपन हो जाएगा 26 नवंबर 2024 को एंड क्लोज होगा 28 नवंबर 2024 को, यानी 26 नवंबर से 28 नवंबर के बीच में आप लोग इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लिस्टिंग डेट है 3 दिसंबर 2024, यानी 3 दिसंबर 2024 को ये शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाएंगे। कंपनी ने जो इसका प्राइस बैंड रखा है वो रखा है 123 टू 130 रुपीज पर शेयर का। 130 रुपीज इस आईपीओ की कट ऑफ प्राइस होने वाली है। एक लोट में 1000 शेयर होने वाले हैं और जो इस आईपीओ का टोटल इश्यू साइज है वो है 24.70 करोड़ का, जो पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है। अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम और मैक्सिमम एक लोट के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं रिटेल कैटेगरी में, जिसका अमाउंट है 1,30,000 का। तो अगर आपको एचएनआई से अप्लाई करना है तो आपको मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई करना होगा, जिसका अमाउंट होता है 2,60,000 का। अब आईपीओ का जो रिजर्वेशन है कैटेगरी वाइज, क्यूआईबी के लिए 50% से, रिटेल के लिए 35% से और एचएनआई कैटेगरी के लिए 15% से आईपीओ के लिए रिजर्वेशन रखा गया है। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की। हमारे पास 3 साल का डाटा है, मार्च 2022, मार्च 2023 एंड मार्च 2024 का, एंड 31 जुलाई 2024 तक का भी हमारे पास डाटा अवेलेबल है। तो अगर हम सबसे पहले एसेट्स की ओर देखें और ये जो अमाउंट है हमें शो रहे हैं इन लैक्स में, तो जो एसेट्स है अगर हम देखें लगातार हर साल इंक्रीज है और 31 जुलाई 2024 तक भी ऑलरेडी इंक्रीज है। तो लगातार हर साल इंक्रीज रहने के कारण ये हमारे लिए क्या है, एक तरह का पॉजिटिव पॉइंट है। रेवेन्यू की बात करें तो जो रेवेन्यू है वो भी लगातार हर साल इंक्रीज रहा है और 2024 में तो लगभग ये 128% से ग्रो रहा है कंपैरिजन टू 2023 के, जो काफी ज्यादा हायर परसेंट से, जो हमारे लिए क्या है एक पॉजिटिव पॉइंट है। तो लगातार हर साल इंक्रीज रहने के लिए और काफी ज्यादा हायर परसेंट से इंक्रीज रहने के लिए हमारे लिए एक तरह का पॉजिटिव पॉइंट है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की भी बात करें तो सेम प्रोसेस है, लगातार हर साल इंक्रीज रहा है और 2024 में लगभग 168% से इंक्रीज रहा है, यानी काफी ज्यादा हायर अमाउंट से जो प्रॉफिट है काफी ज्यादा 2024 में इंक्रीज रहा है कंपेरिजन टू 2023।
के, तो लगातार हर साल इंक्रीज रहने के लिए, हाई परसेंट से इंक्रीज रहने के लिए ये हमारे लिए एक तरह का पॉजिटिव पॉइंट है। नेटवर्थ और रिजर्व एंड सरप्लस की बात करें तो ये दोनों ही लगातार हर साल इंक्रीज है। पहले नेगेटिव चल रही थी पर उन्होंने अपने नेगेटिव को नेगेटिव को पॉजिटिव में बदला और लगातार हर साल इंक्रीज रहे हैं, तो ये भी हमारे लिए क्या है, एक तरह का पॉजिटिव पॉइंट है। इसके अलावा अगर हम बोरोइंग्स की बात करें तो जो बोरोइंग्स है पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, वो आगे जब हम केपीआई फैक्टर देखेंगे उसमें जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो होगा उससे हम पता करेंगे कि हमारे लिए पॉजिटिव में चल रही है या फिर नेगेटिव में चल रही है। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है अभी फिलहाल सिर्फ 91.44 करोड़ की है, क्योंकि अभी सात से आठ साल इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट हुए हुए हैं, उस बेसिस पे ठीक ही है। बाकी जो KPI as on thirty first July two thousand twenty four दे रखे हैं, पर हमें जो रिटर्न्स वगैरह हम कंपेयर करेंगे लास्ट के तीन साल के डाटा के हिसाब से कंपेयर करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि इस कंपनी के रिटर्न और डेप्ट टू इक्विटी रेशियो तीन साल की क्या है। तो अगर हम सबसे पहले कंपनी के रिटर्न्स ऑन नेटवर्थ की बात करें तो इस कंपनी का जो रिटर्न ऑन नेटवर्थ था 2022 में नेगेटिव में चल रहा था, फिर उन्होंने 2023 में अपने उसको रिटर्न्स को पॉजिटिव किया और 15% से ज्यादा था 2023 में, और 2024 में लगभग सेम 35 के आसपास ही चल रहा है, यानी कि एवरेज देखें तो 34 से 35 के आसपास ही इसका कंपनी रिटर्न्स दे रही है। और 2024 में सबसे अच्छी बात यह है कि अगर हमारे जो रिटर्न्स है जैसे कि return on equity, capital employ, return on net worth अगर 15% से ज्यादा होते हैं लास्ट ईयर में तो हम उसको क्या मानते हैं, पॉजिटिव में मानते हैं, अदरवाइज नेगेटिव में कंसीडर करते हैं। तो यहाँ पे तो 2024 में रिटर्न है वो भी 15% से ज्यादा है, तो इसलिए हमारे लिए क्या है एक तरह का पॉजिटिव पॉइंट है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 2022 में 11.34% था, फिर उन्होंने इंक्रीज करके 22.01% रखा और 2024 में लगभग सेम मेंटेन करके चल रहे हैं, तो 15% से ज्यादा एक तो 2024 में और जो है हमारे लिए हायर मतलब लगातार इंक्रीज ही है, तो इसलिए हम क्या करेंगे एक तरह से पॉजिटिव में ही कंसीडर करके चलेंगे। तो ये दोनों जो है रिटर्न ऑन नेटवर्थ और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि अगर डेप्ट टू इक्विटी रेशियो हमारा एक से ज्यादा होता है तो हम उसे क्या मानते हैं, नेगेटिव में कंसीडर करते हैं, और अगर एक से कम होता है तो उसे पॉजिटिव में कंसीडर करते हैं। यहाँ पे जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है हर साल ही देखिए यहाँ पे एक से ज्यादा है, तो हमारे लिए क्या है एक तरह का नेगेटिव फैक्टर है। इसके अलावा अगर हम बात करें इस आईपीओ के GMP की, तो जब इस आईपीओ के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आई थी 19 नवंबर 2024 को, तब इसका GMP चल रहा था लगभग 16.15% का। फिर कल इसका 20 नवंबर 2024 को इसका GMP हो गया 50% का। एंड आज जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय भी जो इसका करंट GMP चल रहा है वो सेम ही चल रहा है 50% का, यानी कि सिक्सटी फाइव रुपीज इस आईपीओ का अभी फिलहाल GMP चल रहा है। तो अगर हम in terms of amount profit की बात करें, अगर हम इस आईपीओ में इन्वेस्ट करते हैं और ये आईपीओ इसी GMP के आसपास मार्केट में लिस्टेड होता है तो हमें कितने अमाउंट तक का प्रॉफिट होने के चांसेस रहेंगे। तो जैसा कि इसका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है एक लाख तीस हजार और अगर हम इसमें GMP ऐड कर दें 50% का, हमें लगभग 65,000 के आसपास का प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे।
अगर ये GMP जो ipo है इसे GMP के आसपास मार्केट में लिस्टेड होता है तो। पर जो GMP जब तक ipo लिस्टेड नहीं हो जाता है, इवन जब तक ipo क्लोज नहीं हो जाता है तब तक इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है। तो हम ये नहीं कह सकते कि इतने ही प्रॉफिट पर ये ipo मार्केट में लिस्टेड होगा। अभी तो बहुत सारे दिन है इस ipo क्लोज होने में, तो तब तक जो, जो GMP है काफी ज्यादा फ्लक्चुएट होने वाला है। तो अभी फिलहाल हम इस ipo के रिगार्डिंग डिसीजन नहीं लेंगे क्योंकि अभी काफी ज्यादा दिन है इस ipo को ओपन एंड क्लोज होने में। अभी जैसे कि 26 तारीख को तो ये ipo ओपन होगा और 28 तारीख को क्लोज होगा। तो हम क्या करेंगे, 27 तारीख को एक दिन पहले 28 तारीख से 27 नवंबर को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे इस ipo के रिगार्डिंग, जिसमें हम updated GMP की बात करेंगे, Subscription Status की भी बात करेंगे क्योंकि इसका भी हमारे डिसीजन पे काफी इफेक्ट पड़ता है। और मार्केट कंडीशन को देखते हुए और जो भी पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट है उन सबको कंसीडर करते हुए हमारा जो फाइनल डिसीजन होगा कि हमें इस ipo में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए वो हम ले लेंगे। तो जो मैं 27 नवंबर को अपडेटेड वीडियो लेकर आने वाली हूँ इस ipo के रिगार्डिंग, तो उसके लिए क्या कीजिए, हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि जब भी मैं इस ipo की अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँ तो आप उस वीडियो से अपडेटेड रह सके और आपको सही से सही ipo में अप्लाई करने के डिसीजन में हेल्प मिल सके। तो आज की वीडियो में यहीं पे समाप्त करती हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। And thank you so much for watching my video.